हेलो स्टूडेंट, राउंड वन का रिजल्ट आ चुका है और जैसा कि मैंने पहले भी बताया कि मैं डॉक्यूमेंट से रिलेटेड वीडियो बना चुकी हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। Upgradation process से रिलेटेड वीडियो बना चुकी हूँ, किस तरह से आपको सारी प्रोसेस करनी है, सारी डिटेल्स ऑलरेडी बना चुकी हूँ, बट स्टिल ये वीडियो मैं दोबारा बना रही हूँ। ये डॉक्यूमेंट की लिस्ट है, एक बार चेक कर लीजिए आपके पास सभी डॉक्यूमेंट हैं या फिर नहीं। आपके पास अगर कोई डॉक्यूमेंट नहीं है तो आप अभी बनवा सकते हैं। ये डॉक्यूमेंट की लिस्ट I know ये मेरे कॉलेज की है, बट ये ही सारे डॉक्यूमेंट सभी कॉलेज के लिए एप्लीकेबल है, कोई अलग से डॉक्यूमेंट नहीं लगेगा। इनमें से कोई डॉक्यूमेंट अगर आपके पास नहीं है तो आप बनवा सकते हैं। सबसे बड़ा कंफ्यूजन होगा व्हाट इज रिलीविंग लेटर। तो रिलीविंग लेटर उन स्टूडेंट के लिए है जो ऑलरेडी किसी और कॉलेज में admission ले चुके थे, वहां से अब वो छोड़कर इसमें admission ले रहे हैं, उन्हें रिलीविंग लेटर मिलता है। बहुत सारे बच्चों के पास है कैरेक्टर सर्टिफिकेट नहीं है। कैरेक्टर सर्टिफिकेट जनरली स्कूल के प्रिंसिपल के द्वारा साइन किया हुआ एक सर्टिफिकेट होता है। अगर नहीं है तो आप कहीं से भी बनवा सकते हैं, पुलिस स्टेशन से बनवा सकते हैं। आपको फॉर्मेट कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं है, आप किसी भी फॉर्मेट में बनवा सकते हैं। कैरेक्टर सर्टिफिकेट कैसे बनता है आप गूगल पर सर्च करिए, यूट्यूब पर सर्च करिए, बहुत सारे वीडियोज हैं कि कैरेक्टर सर्टिफिकेट कैसे बनवाएं, आपको पता चल जाएगा। टीसी माइग्रेशन स्कूल से मिला हुआ होगा। बाकी सारे ही डॉक्यूमेंट्स एक बार रीड कर लो। इन सभी का फॉर्मेट मेरे telegram channel पर ऑलरेडी अपलोडेड है, तो telegram channel से आपको सारे फॉर्मेट मिल जाएंगे। इसीलिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक देख लेना telegram channel की, आपको मिल जाएगी। बाकी यही डॉक्यूमेंट है, सारे कॉलेज के लिए सेम लगते हैं, इसीलिए मैंने अपने कॉलेज का आप सभी से शेयर किया। गवर्नमेंट हो या प्राइवेट, सभी में यही डॉक्यूमेंट लगने हैं।